किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। अमरूद की बागवानी में सितंबर माह में क्या कार्य करते हैं, आज मैं आपको वो कार्य बताऊंगा। उनमें से एक मुख्य कार्य है कि कटिंग करना, पौधों की कटिंग करना। किसान साथियों, मुझसे बहुत लोग ये पूछते रहते हैं, इवन के मेरे ग्रुप में भी ये पूछते हैं कि अब हमें, मेरा पौधा इतना बड़ा हो गया है, उसकी शाखा इतनी बड़ी हो गई है, मुझे कटिंग करनी चाहिए या नहीं करनी। इस वीडियो के माध्यम से आज मैं वो बातें बताऊंगा कि आपको ये पता होना चाहिए कि कटिंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, सिर्फ यही विषय रहेगा। किसान साथियों, ये पौधा देखिए मेरा, ये पौधा अब सितंबर में एक वर्ष का होगा। ये एल फोर्टी नाइन का पौधा है और ये एक वर्ष का होगा। और अभी देखिए, मैंने दो तीन दिन पहले ही इसकी ये कटिंग की है, तीसरी। पहली कटिंग मैंने यहाँ से की थी, ये ये यहाँ से की थी, यहाँ से की थी, यहाँ से एक यहाँ से की थी और एक मैंने यहाँ से की थी। अब मैंने तीसरी कटिंग, आप देखिए ये शाखाएं मैंने करी, ये एक वर्ष का पौधा कितनी मजबूत शाखाएं होगी। ये इसकी दूसरी शाखा थी और अब तीसरी कटिंग, ये इतनी लंबी शाखा थी, मैं कुछ और पौधे दिखाऊंगा कि इसको मैंने लगभग छः इंच से लेकर एक फीट तक काटा है। ये क्यों ज़रूरी है? अब इस पौधे में इतनी शाखाएं होंगी कि मुझे इनका चयन करना पड़ेगा। देखिए इस पर कुछ अमरूद भी आ रहे हैं जो कि मैंने छोड़ दिए, दो चार अमरूद, कि इससे ये टहनियों का जो बढ़वार है वो रुक गई है और जितनी भी ऊर्जा पौधे को मिलेगी वो उससे इनकी टहनी मजबूत होंगी और यहाँ से नए कल्ले चलने शुरू होंगे। जो मेरे नए कल्ले चलेंगे उनमें से फिर मैं जब कल्ले निकल जाएंगे उनमें से मैं करीब नवंबर के आसपास उनकी छटनी करूंगा, यानी थिनिंग करूंगा कि मुझे कौन से कल्ले चाहिए। और फिर इस पौधे को चूँकि एक साल का हो गया, मैं फरवरी में इसकी कटिंग नहीं करूंगा और इस समय सितंबर में मैं इसको खाद लगाऊंगा, जिससे कि पूरी सर्दी इसको भोजन मिलता रहे, इसकी जड़ें मजबूत हों, इसका तना मजबूत हो और जितने भी कल्ले चलें वो स्वस्थ हों। जिस वक्त फरवरी आएगी इसके कल्ले तेज़ी से बढ़ने शुरू होंगे और मई आते आते ये पौधा कम से कम इतना बड़ा हो जाएगा। उस समय मैं फिर इसकी एक कटिंग करूंगा और वो कटिंग गहरी कटिंग करूंगा, यानी कि जो नई शाखाएं मैं छोड़ूंगा उनको सिर्फ चार इंच ही रखूंगा। ये क्यों रखूंगा मैं चार इंच, और आपको भी क्या रखना है या नहीं रखना है, ये बहुत ध्यान देने वाली बात है।
मेरा जो ये बाग है, ये तीन लाइन है, ये 10 बाई 10 पर है। पौधे से पौधे की दूरी 10 फीट है और लाइन से लाइन की दूरी 10 फीट है। अगर मैं नहीं इस तरह से कटिंग करूँगा तो अभी मैं दिखाऊँगा कि पौधे की क्या हालत हो जाएगी। तो जब यहाँ से नई शाखाएँ निकलेंगी, मान लीजिए ये शाखाएँ हो गई दो, ये पत्तों को शाखाएँ समझिए, और दो शाखाएँ नीचे हो गई, तो मैं इस पत्ते में सिर्फ मई में इतनी बड़ी करके कटिंग करूँगा तो ये पौधे का साइज़ इतना हो जाएगा। इसके बाद जो शाखाएं चलेंगे तो पौधे का साइज़ यहाँ तक हो जाएगा और ये मेरे को सर्दियों की फसल देगा। किसान साथियों, इस समय जो आपने जून जुलाई में पौधे लगाए हैं, अगर उनकी कटिंग आप कर चुके हैं दो फीट पर, तो उसके बाद इस समय केवल यह कार्य करना है कि उनमें थोड़ा खाद लगाएं, बहुत थोड़ा खाद लगाएं। और खाद तने से, ये तना होता है, फिर बार-बार कहता हूं कि इससे कुछ दूर लगाएं, पौधे की उम्र के अनुसार खाद लगाएं। और डेढ़ फीट तक, जो मैंने अपनी पहली वीडियो में भी बताया है, कोई भी शाखा न रहने दे। जो शाखाएं आपको रखनी है उनको रखिए, बाकी को हटा दीजिए। ये हुई जो जून जुलाई में पौधे लगाए थे। जो फरवरी में लगाए थे उनकी दूसरी कटिंग करिए, यानी कि जो शाखाएं पहली कटिंग के साथ आपने छोड़ी थी अब उनकी कटिंग कर दीजिए और इन शाखाओं को बढ़ने दीजिए, फिर आपको फरवरी में कटिंग करनी होगी। तो ये नहीं कह सकते कि प्रत्येक आदमी को इस महीने में कटिंग करनी है। कटिंग के बारे में ये सीखना बहुत आवश्यक है कि आपके पौधे की उम्र क्या है, आपका जो पौधा है वो कितनी घनत्व पर लगा हुआ है, यानी हाई डेंसिटी में है या लो डेंसिटी में है। अगर यही पौधा मेरा 15 बाई 15 पर होता तो इस शाखा को मैं थोड़ी और बड़ी करके छोड़ता, क्योंकि मेरे पास अधिक है। अभी मैं उन पौधों में दिखाऊंगा आपको। तो किसान साथियों, ये हुई बात उनकी कि जिन्होंने पौधों को एक साल हो गया या छः महीने से आठ महीने बात करते हैं कि कुछ भाइयों के पौधे आपके एक साल से डेढ़ साल, डेढ़ साल के भी हो चुके हैं, उनको क्या करना है।
अब बात
उनको मैंने बताया है कि आपको ये ध्यान रखना है कि आपके पौधे कितनी डिस्टेंस पर लगे हुए हैं। हम मानकर चलते हैं कि आपके पौधे 15 बाई 15 पर लगे हुए हैं। अब सवाल ये उठता है, एक सवाल का उत्तर आपको और देना है कि आपको क्या इनसे बरसात की फसल लेनी है या सर्दियों की फसल लेनी है। अब मान लीजिए आपको इनसे बरसात की फसल लेनी है तो इस समय आपको कटिंग नहीं करनी है और कोई भी खाद आदि नहीं लगाना है, सिर्फ सफाई करके छोड़ दीजिए।
अगर आपको बरसात की फसल नहीं लेनी है, सर्दियों की फसल लेनी है, तो इस समय आप कटिंग कर दीजिए। इसका फ़ायदा ये होगा कि जब पौधों की कटिंग करोगे तो नए कल्ले सर्जित होंगे और वो मई तक बढ़ते जाएंगे। और मई में हम जो ये नए कल्ले सर्जित होंगे, नई शाखाएं होंगी, इनकी कटिंग करेंगे, इन पर फूल लेंगे और हम उसको फरवरी के महीने से ताव देना शुरू करेंगे। यानी मार्च अप्रैल में हम ताव देंगे और 25 अप्रैल से लेकर मई तक हम उनकी कटिंग करेंगे। चूँकि आपका पौधा दो वर्ष से फरवरी तक दो वर्ष का हो जाएगा, ये उनके लिए है जिनका पौधा फरवरी तक दो वर्ष का हो जाए। दो वर्ष से कम के पौधे को ताव न लगाएं, ये ध्यान रखना है आपको। तो मुझे ये बताने में थोड़ी हिचकिचाहट होती है कि कोई भी भाई ये बताता है कि मैं पौधे की कटिंग करूं या ना करूं। कटिंग फिर मैं बता देता हूं, इन बातों पर निर्भर करती है। आपके पौधे की उम्र कितनी है, आपका पौधा कितनी दूरी पर लगा हुआ है और पिछली कटिंग कब की थी। और अगर आपका पौधा दो वर्ष के आसपास है तो आप बरसात की फसल लेना चाहते हैं या सर्दियों की फसल लेना चाहते हैं। अगर इन चार बातों का उत्तर मुझे नहीं मिलता तो मैं आपको जवाब देने में असमर्थ होता हूँ। किसान साथियों, ये मैंने देखे इस पौधे की कटिंग की हुई है, इस पौधे की कटिंग की हुई है, ये देखिए, ये सब देख लीजिए, इन पौधों की कटिंग की हुई है। और ये देखिए इस पौधे की कटिंग नहीं की, ठीक है। क्योंकि इस पौधे पर मुझे फल मिले हुए हैं, मैंने फल ले रहा हूँ, फल कम ही रखे हैं मैंने, तो इसकी कटिंग नहीं की मैंने। मैं इन सब पर अब अगले वर्ष सर्दियों की फसल लूँगा, तो इसलिए इनको कुछ नहीं करूँगा, इस पौधे पर ताव लगाऊंगा। इसी कटिंग में सिर्फ जो है ना आपको आ, मई में करूँगा और तब इससे फल लूँगा, इसे बढ़ने दूंगा ऐसे ही। लेकिन इन पौधों को मैं अभी बढ़ने दूंगा, इन पर भी मैं मई में कटिंग करूंगा और मुझे अच्छे फल मिलेंगे। आइए अब कुछ पौधे मैं दिखाता हूं कि जिनकी हम कटिंग। किसान साथियों, ये धवल प्रजाति का पौधा है और ये मैंने दिसंबर के पहले हफ्ते में लगाया था और ये इतना बड़ा हो गया है। इसकी मैंने अभी तक केवल एक कटिंग की थी। इसकी कटिंग मैंने दो फीट से की थी और दो फीट के बाद मैंने नीचे से सब शाखाएं हटाई थी और देखे कितना बड़ा पौधा हो गया है। अब इस महीने में मुझे इसकी कटिंग करनी है। पहला काम ये करिए, अपने खेत में साफ़ सफाई करिए। आप देखिए, मैंने अपने खेत में बारिश होने से पहले ही इसमें ब्रश कटर से सभी घास कटवा दी है। तो पहला काम ये करना है। जिस दिन ब्रश कटर से घास कटवाई, अगले ही दिन बारिश हो गई। आइए अब हम इसकी कटिंग करते हैं। देखिए, एक ये हमने शाखाएं छोड़ी थी, दो, तीन और चार, और एक ये है पाँच। ये शाखा देखिए, इन चारों शाखाओं के सामने थोड़ी बारीक है, तो हम इस शाखा को यहाँ से हटा देंगे। ये थोड़ी बारीक शाखा है, इसको हमने हटा दिया, क्योंकि हमें डेढ़ फीट तक कुछ भी नहीं रखना है। अब आइए, ये शाखा बचती है, चूँकि हम दूसरी कटिंग कर रहे हैं इसलिए हम इसे यहाँ से, ये पंद्रह बाई, ये लगभग बारह बाई बारह पर मेरा बाग बैठता है, मैंने ये हटा दी और इसको लगभग एक फीट से दूसरी कटिंग कर दीजिए। ये एक फीट मैंने छोड़, ये देखिए मैंने एक फीट पूरी छोड़ी है। इसी प्रकार ये जो दूसरी वाली शाखा है इधर वाली, इसको भी एक फीट से कर दीजिए और इसकी ये शाखाएं हटा दीजिए। हमें सिर्फ इसमें चार शाखाएं रखनी है चारों दिशाओं में। ये है मेरी, ये भी एक फीट से कर दीजिए आप इसको और तिरछा कट लगाइए एक। ये जो नीचे वाला है, ये वाला जिस पर अमरूद आया हुआ है, इसको भी हटा दीजिए, क्योंकि हमें नीचे नहीं रखनी है कोई शाखा। ये जो बची है हमारी, इसको भी आप एक फीट से कर दीजिए और ये जो दो शाखाएं हैं अननेसेसरी, इनको हटा दीजिए। अब आप देखिए इस पौधे को, इस पौधे से मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि ये पत्तियाँ हटा देता हूँ। इसमें मैंने केवल ये इसकी दूसरी कटिंग है, आपको पत्ते नहीं हटाने हैं, मैं केवल उदाहरण के रूप में आपको बता रहा हूँ। अब आप देखिए कि आप कहेंगे इतना अच्छा पौधा था और इसको कटिंग कर दी। एक दो चारों दिशाओं में मुझे इससे ये मिली हुई। अब मैं ये जो डंडी है इसके साथ एक रस्सी से इसको बंधवाऊंगा, जो मेरे सहायक हैं वो इसको बांधेंगे, इस तरह से बांध दूंगा। अब कितनी भी हवा आएगी छः महीने तक इस पौधे को कुछ नहीं होगा। इसको थोड़ा ऐसे बांधेंगे और ये जो चार मैंने शाखाएं छोड़ी हैं इनमें से कम से कम हम आठ कल्लों का चयन करेंगे। बहुत कल्ले निकलेंगे इनमें से, प्रत्येक शाखा में कम से कम छः छः कल्ले निकलेंगे। कल्लों से मतलब है जो नई शाखाएं निकलती हैं, उनमें से हम इस प्रकार चयन करेंगे कि मान लीजिए इसमें से मैंने दो यहाँ से किए, फिर ये छोड़ दूंगा एक, यहाँ से भी निकलेंगे, यहाँ से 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 निकलेंगे। तो मैं जैसे ऊपर वाले दो रखूँगा और नीचे वाले दो रखूँगा। एक तो ये होता है इसका। दूसरा ये होता है कभी भी आप जो कल्ला अंदर की तरफ को चलेगा उसे नहीं रखेंगे, जब उनका चयन करेंगे वो भी मैं अपनी वीडियो में बताऊंगा। तो अभी आपको इस प्रकार इनकी कटिंग करनी है। ये था बड़ा साधारण सा पौधा। आइए मैं एक पौधा और दिखाता हूँ। अब आइए, ये एक पौधा और है, इसे भी देखते हैं। आप देखिए कितने स्वस्थ पौधे हैं।
आइए देखते हैं। अब ये देखिए इस पौधे में, ये देखिए नीचे से जो ये छोटे छोटे हैं, ये शक्कर बोलते हैं इनको। देखिए आज मैं शक्कर की और पहचान बता, ये बंद हो जाते हैं आगे से चलने, तो इन्हें शक्कर बोलते हैं, बढ़ते नहीं हैं लेकिन अनावश्यक ऊर्जा लेते रहते हैं। तो डेढ़ फीट तक आप इन सब चीज़ों को हटा दीजिए। पहला काम ये करिए, ये हटा दिया, बिल्कुल सफाई करिए डेढ़ फीट तक। अब ये इसमें से दो शाखाएं हैं, हम एक को हटा देंगे और यहाँ से इसको लगभग एक फीट से इसको काट दीजिए। ये काट दिया हमने। तो इसमें से जो दो शाखाएं चल रही थी वो हमने हटा दी, इसको एक रख ली हमने। अब आइए इसमें ऊपर की तरफ चल रही, देखिए यहाँ से तीन शाखाएं हैं। ये जो अंदर वाली है, कोशिश करें अंदर को ज़्यादा शाखाएं न हों। इसको हमें एक ये अच्छी शाखा मिल गई, पौधा जल्दी बड़ा हो गया और इसको भी हटा दीजिए। ये देखिए दो शाखाएं छोड़ दी हमने। अब ये वाली जो शाखा आई है इसको आप यहाँ से हटा दीजिए, ये, ये हटा दिया हमने, बीच में रख लिया। और इस वाली शाखा को भी देखिए, इसमें कितनी ये शाखाएं एक है, एक हमने ये छोड़ी है, लेकिन हमें नहीं लग रहा कि ये ठीक है, इसको भी हटा दी। यहाँ से आप ये जो बारीक शाखाएं हैं इनको हटा दीजिए और इस वाली को भी यहाँ से हटा दीजिए और यहाँ से कट कर दीजिए। ये देखिए हमने एक ही शाखा छोड़ दी। इसी प्रकार इस वाले को ले लीजिए आप, आप देखिए अब इस पौधे को। अब ये जो शाखाएं हैं यहाँ से निकलेंगी और हम उनका चयन करेंगे और पौधा बहुत मजबूत और स्वस्थ होगा। आइए एक पौधा मैं और दिखाता हूँ। ये भी वही पौधा है जो मैंने उसमें लगाया था, इसमें भी आपको ये दूसरी है। बड़ा सिंपल सा तरीका है, ये बारीक बारीक हटा दीजिए। ये जो शाखाएं चली हैं, देखिए कितनी शाखाएं हैं, ये हमने हटा दी हैं और यहाँ से कट दीजिए इसको। कम से कम दूसरा जो है एक फीट पर छोड़ना है आपको। आप ये मत घबराइए कि मैंने कौन सी शाखाएं छोड़ी हैं। ये देखिए, तो आपका पौधा बहुत अच्छा चलेगा। फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि ये पौधे कैसे हो रहे हैं। इस पौधे को लीजिए, देखिए इसमें ये नीचे से चली हुई है, इसको हटा दीजिए। ये, ये वाली, ये मैंने हटा दी। और अब इस शाखा में हम ये ध्यान रखेंगे, ये शाखा हमारी मजबूत हो चुकी है दोनों, तो इनमें से हम इन दोनों शाखाओं को रखेंगे। ये तो ये भी नहीं ध्यान रखना है कि हर चीज़ को आपको एक सा नियम होगा।
अब यहाँ से आपकी शाखाएं चलेंगी, क्योंकि जितनी एनर्जी ऊपर थी वो सारी पौधे में आएगी और इसको ठीक से ये बांध दीजिए। इसके बाद हम इनमें यहाँ पर ये देखिए सफाई कराएंगे और यहाँ पर खाद लगाएंगे, जो मैं आपको अगले वीडियो में दिखाऊंगा। किसान साथियों, ये था मेरा अमरूद के पौधों में जो छः माह से बड़े हैं और एक साल तक के पौधे हैं, सितंबर के माह में किस प्रकार कटिंग करनी है और क्यों करनी है। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।